प्यारे बच्चों, जो आपका एग्ज़ाम है सत्रह अट्ठारह का, उसके लिए जो यूपी स्पेशल जीके और सामान्य जीके चल रही है, उसका जो रैपिड रिवीजन है, चलिए आइए शुरू करते हैं। ये आपको सत्रह अट्ठारह के एग्ज़ाम में बहुत फ़ायदा देगा। पहला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा बनाता है? यानी कि भारत में बांग्लादेश से कौन कौन से ऐसे राज्य हैं जो उसकी बाउंड्री को टच करते हैं? तो इसमें आंसर है हमारा पश्चिम बंगाल। पश्चिमी बंगाल ऐसा राज्य है जो सबसे ज़्यादा बांग्लादेश की बाउंड्री को टच करता है। उसके बाद में आता है हमारा त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम और आसाम। साथ साथ तो ये भी याद रखिए कि भारत में कौन कौन से राज्य सेवन सिस्टर के नाम से जाने जाते हैं। तो जो बांग्लादेश की तरफ़ के भारत के राज्य हैं, वो हमारे सेवन सिस्टर के नाम पर सात राज्य हैं। इनका याद करने का तरीका क्या है हमारा? A square M cube N T. A मतलब अरुणाचल प्रदेश, दूसरा ए मतलब आसाम और तीन एम पर है, मेघालय, मिजोरम और Manipur. N for Nagaland, T for Tripura. और एक बात याद रखने की, जो इन सेवन सिस्टर राज्यों में केवल एक राज्य ऐसा है जो नॉर्थ ईस्ट की तरफ़ ही पड़ता है, लेकिन वो सेवन सिस्टर में नहीं आता, उसका नाम है सिक्किम। सिक्किम जो है नेपाल और भूटान के बीच में पड़ता है, एक छोटा राज्य भारत का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी में 2011 की भारत की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर कितनी है? 2011 की जो जनगणना थी, जो सेंसस था, उससे यूपी की जो जनगणना मतलब एक तरीके से साक्षरता दर या लिटरेसी रेट है वो 67.68 है, सड़सठ दशमलव छह आठ। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल के अनुसार उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो देखिए उत्तर प्रदेश का स्थान चौथा है, जबकि जो सबसे बड़ा राज्य है वो हमारा राजस्थान है। तीसरा दूसरा राज्य हमारा महाराष्ट्र है, यानी कि राजस्थान, उसके बाद महाराष्ट्र और उसके बाद है हमारा एमपी यानी कि मध्य प्रदेश, और जो चौथा नंबर पड़ता है हमारा यूपी का। यूपी ऐसा राज्य है जो जनसंख्या के मामले में पहले स्थान पर है और क्षेत्रफल के स्थान पर चौथे स्थान पर है। वन बाई फोर याद रखिए यूपी के मामले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार देश के मिलियन 10 लाख के नगरों की सूची में अंतिम स्थान पर कौन है? तो देखिए ये स्थान पड़ता है आपका कोटा, जो हमारे 10 लाख नगरियों में जो लास्ट वाले स्थान पर है वो कोटा है, यह हमारा राजस्थान में पड़ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम पाया जाता है? तो देखिए, एकमात्र जिला ऐसा जो लगभग बहुत बड़ी 90 प्लस परसेंट भी चारों तरफ से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है और नीचे की तरफ है, और इसमें तांबा भी पाया जाता है और साथ साथ में यूरेनियम। इसमें तांबा प्लस यूरेनियम दो चीजें बहुत पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। क्वेश्चन भी पूछा गया है। उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन की इकाई, तो देखिए जो उत्तर प्रदेश की जो परंपरागत तरीके से अगर हम किसी से पूछते हैं कि आपके पास कितनी जमीन है, तो आमतौर पर इसका सीधा सच्चा आंसर दिया जाता है बीघा, जबकि जो बड़ी यूनिट है वो हेक्टेयर है, एकड़ है। एकड़ और हेक्टेयर बड़ी यूनिट है, लेकिन सिंपल पुश्तैनी तरीके से इसे हम बीघे में नापते हैं। उत्तर प्रदेश के किस जिले में मार मृदा, अब देखिए मार मृदा पाई जाती है, तो आंसर इसका झांसी है। अब ये मार मृदा क्या है? मार मृदा का मतलब है ये चिकनी मिट्टी, जैसे, जैसे काली मिट्टी होती है उसकी तरह ये चिकनी होती है और इसमें सिलिका और लोहे की मात्रा पर भरपूर मात्रा, मतलब पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। तो ये आमतौर पर झांसी में पाई जाती है मार मृदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र का लोक नृत्य नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन ये वैसे एक तरीके से वन लाइनर आया है, तो क्वेश्चन इसमें दे रखा डांडिया, ये ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन था। तो जो डांडिया है वो उत्तर प्रदेश का नहीं है, डांडिया गुजरात राज्य का है, जो वहां बहुत बड़े स्तर पर खेला जाता है या किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश में होली के त्योहार पर जो डंडे से होली खेली जाती है, लठमार होली खेली जाती है, ये बहुत ही प्रसिद्ध है। ये कृष्ण जी के क्षेत्र में है बरसाना, जो कृष्ण जी के लिए प्रसिद्ध है। मथुरा की जो होली है वो डंडे या एक तरीके से लठमार होली के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथरस एवं कानपुर परंपराओं का संबंध है। तो देखिए जो रंगमंच है, अगर क्वेश्चन ये आता है उत्तर प्रदेश में जो रंगमंच है वो किन जिलों से संबंधित है, तो इसका आंसर आएगा हाथरस और कानपुर, और लखनऊ भी तीसरा आंसर इसका हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में रंगमंच है क्या, जो ट्रेडिशनल तरीके से, पुराने तरीके से जो सॉन्ग वगैरह गांव वगैरह में गाए जाते थे, खेले जाते थे, उनको नाटिका की दृष्टि से रंगमंच कहा जाता है। तो रंगमंच की दृष्टि से हाथरस, कानपुर और लखनऊ तीनों जिले से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान को सितार या सुखार, ये सुखार भी होता है, सुरबहार भी होता है, इसके इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है। तो इमदाद खानी घराना है वो उत्तर प्रदेश के इटावा जिले से संबंधित है, जिसमें सितार और सुखार या सुरबहार संगीत के नाम से इसको हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं।
किसने शंभू महाराज, शंभू महाराज जो हिंदुस्तानी साहित्य संगीत, शास्त्रीय संगीत के बहुत बड़े प्रकांड विद्वान माने जाते हैं, उनके जो गुरु थे वो थे रहीमुद्दीन खान। रहीमुद्दीन खान शंभू महाराज के गुरु थे। किस स्थान पर मुड़िया पूर्णिमा, देखिए मुड़िया जगह का नाम है, पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है। तो देखिए आंसर है गोवर्धन। अब ये मुड़िया पूर्णिमा क्या है? जो गिरी महाराज हैं, यानी कि जो पत्थर को उंगली पर उठाने वाले, उनकी परिक्रमा करने के लिए बहुत दूर से श्रद्धालु आते हैं। तो ये मुड़िया है वहां पर, तो ये गोवर्धन में ये वाला मेला भरा जाता है और गिरी महाराज की परिक्रमा इसमें होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, याद करने वाला क्वेश्चन है, ये वाराणसी में है और ये वाराणसी आज आपके प्रधानमंत्री का इस समय लोकसभा क्षेत्र भी है। उत्तर प्रदेश में सॉफ्टवेयर, उत्तर प्रदेश में सॉफ्टवेयर या बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, देखो बीओपी, कई बार ये पूछा है बीओपी क्या है, बीपी सॉरी बीपीओ क्या है, तो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग उद्योग का जो सबसे बड़ा केंद्र इस समय सेटअप हो रहा है, जो डेवलप हो रहा है, वो उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध गौतम बुद्ध नगर जिले में नोएडा में स्थित है। क्या ऐसा वहां डेवलप हो रहा है टेक्नोलॉजी की दृष्टि से। नोएडा उत्तर प्रदेश का एक फिल्म सिटी भी है और यहाँ पर कंप्यूटर वर्क बहुत बड़े स्तर पर हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह कौन है जी? ये सिखों के दसवें गुरु हैं और बहुत बड़े स्तर पर योद्धा माने जाते हैं। तो स्पोर्ट्स कॉलेज, इनके नाम पर जो स्पोर्ट्स कॉलेज है उसकी स्थापना लखनऊ में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस मंडल में प्रथम समाजवादी, प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय, अब देखिए नाम लिखा है प्रथम समाजवादी, तो इसका मतलब क्या है? समाजवादी पार्टी, जिसके मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव भी रहे, अखिलेश यादव भी रहे। तो अखिलेश यादव ने 2016 में प्रथम समाजवादी अभिनव विश्वविद्यालय जो चाका विकास खंड या चाका दंदूपुर इलाहाबाद प्रयागराज में स्थित है, उसमें प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया था अखिलेश यादव के समय में। किस वर्ष भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना हुई? आंसर क्या है इसका? 1975। देखिए 1975 में भारतेंदु नाट्य, ये उत्तर प्रदेश की संगीत नाटक अकादमी है जिसकी स्थापना उत्तर प्रदेश 1975 में हुई। उत्तर प्रदेश के किस नगर में राष्ट्रीय ललित कला अकादमी, देखिए राष्ट्रीय ललित कला अकादमी, अभी जैसे हमने बताया भारतेंदु नाटक उत्तर प्रदेश से संगीत संगीत नाटक अकादमी है, और जो ये राष्ट्रीय ललित अकादमी है इसकी स्थापना लखनऊ में की गई थी।
काशी विद्यापीठ का संस्थापक कौन है? काशी विद्यापीठ, देखिए इसकी स्थापना असहयोग आंदोलन जो 1920 में स्टार्ट हुआ था और 1922 में चला था, गांधी जी के द्वारा बाद में इसको सस्पेंड कर दिया गया था, हटा दिया गया था, चौरी चौरा कांड हुआ था। उसी समय 1921 में, यानी कि 1920 से 21 के बीच में मतलब इसकी स्थापना हुई थी। वैसे अगर एग्जैक्ट ईयर आएगा तो इसका आंसर आएगा आपका 1921 में बाबू शिव प्रसाद ने काशी विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठ की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय है। अब देखिए एक बात है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी अगर बात करी जाए तो उत्तर प्रदेश में कितनी यूनिवर्सिटी है सेंट्रल? वो चार है। अगर पूछा जाए स्टेट यूनिवर्सिटी कितनी है तो सोलह है। तो देखिए चार तो हो गई सेंट्रल यूनिवर्सिटी सीयू, और सोलह हो गई आपकी स्टेट यूनिवर्सिटी एसयू, और टोटल यूनिवर्सिटी की अगर बात करी जाएगी तो पचपन विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की जनजातियों में कौन बहुविवाह, बड़ा अलग क्वेश्चन है देखिए, कौन बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती हैं? आमतौर पर आपने बहुपत्नी प्रथा सुनी होगी, लेकिन यहाँ पर बहुपति प्रथा है। तो जो जौनसारी ट्राइब है, जो जौनसारी अनुसूचित जनजाति है, यहाँ पर एक महिला के साथ कई सारे पति होते हैं, अर्थात एक महिला की शादी एक आदमी के साथ होती है, लेकिन उसको घर के जितने भी मेंबर हैं वहां कुछ ऐसी परंपरा है, संबंध बनाने पड़ते हैं, तो इसको बहुपति प्रथा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मई 2016 को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना प्रारंभ की गई थी उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रधानमंत्री द्वारा योजना प्रारंभ की गई? अब देखिए ये योजना सेंट्रल गवर्नमेंट ने, नरेंद्र मोदी जी ने उन्नीस दो हजार सोलह में प्रारंभ की थी, 2014 में उनकी सरकार बनी थी। और इस योजना का मतलब है जो गरीब लोग हैं उनको गैस सिलेंडर प्रोवाइड करना था। तो ये योजना 2016 में चली थी, लेकिन उत्तर प्रदेश में इसका ये शुभारंभ किया गया था इस बलिया, बलिया से स्टार्ट किया गया था और ये 1 मई 2018 को हुई थी। गरीब लोगों को गैस सिलेंडर प्रोवाइड करने की ये योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में 112, देखिए आमतौर पर जो एज यानी कि डेथ रेट है घटता जा रहा है, लोग बहुत जल्दी जल्दी मर जाते हैं बहुत सारे कारणों की वजह से। ऐसी एक महिला जिनका नाम नौरोजी देवी है और ये उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले से संबंधित हैं, इनको 112 वर्ष की उम्र में ग्राम प्रधान बनाया गया है। तो ये घटना कहाँ की है? आजमगढ़ की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट। अब प्रथम ट्रेवल मार्ट समझिए, राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा समय समय पर बहुत सारे कार्य किए जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में ही, हालांकि ये बहुत बहुत पहले विदेशों में स्टार्ट किया गया था, तो इसको 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट का आयोजन किया गया। आमतौर पर ये फरवरी में होता है। तो इसकी जो शुरुआत की गई थी वो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में की गई है। अब क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश में संपन्न हुए कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन। देखिए, अब जो कांग्रेस पार्टी है जिसकी स्थापना अठारह में हुई थी, अब अठारह में कहां हुई थी? बॉम्बे में। अब क्वेश्चन आता है कि किसने की थी, तो ए ह्यूम इसके पहले वो बने थे, मतलब एक तरीके से संस्थापक थे, और डब्ल्यू सी बनर्जी पहले अधिवेशन के अध्यक्ष थे। और मेन बात यह है, उत्तर प्रदेश में जो मुख्य रूप से जो इसके अधिवेशन हुए हैं वो इलाहाबाद, वाराणसी, लखनऊ और मेरठ में हुए। और ये जब अंतरिम सरकार बनी थी, ये लास्ट वाला ही मेरठ में हुआ था, मतलब एक तरह अंतरिम सरकार 1946 में बनी थी। और अगर क्वेश्चन ये आ जाए कि सबसे ज्यादा कांग्रेस के अधिवेशन कहां पर हुए हैं, तो देखिए सबसे ज्यादा अधिवेशन हुए कलकत्ता में। और उसके बाद अगर क्वेश्चन आता है तो उसके बाद आया क्वेश्चन मद्रास में। और फिर अगर हम बात करें पाकिस्तान में कहाँ हुए, तो वो लाहौर में हुए। एक बार फिर देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन प्रयागराज, वाराणसी, लखनऊ, मेरठ में हुए मुख्य रूप से, और सबसे ज्यादा कलकत्ता में हुए। और उसके बाद आ, मतलब इंडिया में बंबई में हुए। और उसके बाद अगर हम बात करें जो पाकिस्तान में वो जगह है उस समय क्योंकि इंडिया में थी, उसमें वो लाहौर में सबसे ज्यादा हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्रति वर्ष प्रति वर्ग किलोमीटर में जनसंख्या का घनत्व कितना है? देखिए, एक अच्छा खासा डेंसिटी स्टेट है उत्तर प्रदेश जनसंख्या के मामले में, और वैसे भी अगर जनसंख्या की बात करें तो पूरे देश में सबसे ज्यादा जनसंख्या है, क्षेत्रफल में चौथा नंबर इसका, आठ सौ उनतीस इसका किलोमीटर वर्ग किलोमीटर के हिसाब से डेंसिटी या जन घनत्व आता है। इसके बाद क्वेश्चन आया, उत्तर प्रदेश में 2001 से 2011 की जो जनगणना हुई थी तो उसमें जो 10 वर्षीय वृद्धि हुई है, 10 की वृद्धि हुई है, तो 20.23 यानी कि 20% लोग इसमें इस दौरान बढ़ गए थे। प्यारे बच्चों, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है, आप इनको बार बार रिवाइज करिए, खासतौर से 17-18 का जो आप, आपका एग्जाम है उसमें आपको बहुत ज्यादा फायदा मिले। Thank you very much.